हेलो हाय दोस्तों, welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। तो आज की हमारी जो class रहेगी वो रहेगी divisibility rule, विभाज्यता के नियम। तो पिछले साल जो एमपी कांस्टेबल का एग्जाम हुआ था उसमें इस टॉपिक से आपको चार चार पाँच पाँच क्वेश्चन देखने को मिले थे। तो अभी जो आबकारी का एग्जाम चल रहा है उसमें भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो लास्ट class में हमने डिस्कस भी किया था, अब फिर से एक बार रिस्टार्ट कर रहे हैं। तो विभाज्यता के रूल पढ़ेंगे और ये सबसे पहला टॉपिक है जिसमें आप ये देखेंगे कि कोई नंबर, कोई नंबर दो से डिवाइड होता है, इसकी कंडीशन क्या है। ठीक है, कोई नंबर दो से डिवाइड होता है, इसकी कंडीशन क्या है। कोई नंबर पाँच से डिवाइड होता है, इसकी कंडीशन क्या है। यहाँ पर तो दो ही आएगा ना, यहाँ गलत कर दिया मैंने, ये दो था, ये भी क्या था, दो था। ठीक है, तो कोई नंबर दो से कब डिवाइड होता है, जरा इधर ध्यान देना भैया। जरा अगर मैं लिखूं दो की पावर एक, या दो को हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर एक, दो चार को क्या लिख सकते हैं साहब, दो की पावर दो, आठ को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन। ठीक है, <clears throat> चलो चार को लिख सकते हैं दो की पावर दो, आठ को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन, सोलह को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर चार। ठीक है, इसका क्या मतलब है समझने की कोशिश करना जरा। मैं ये कह रहा हूं कि कोई भी नंबर दो से डिवाइड होगा, कोई भी नंबर दो से डिवाइड होगा, इसको कैसे चेक करेंगे? तो इसको चेक करने के लिए आपको क्या करना है, पावर को देखना है, आखिरी का एक डिजिट, अंतिम डिजिट, बात समझ रहे हो, अंतिम अंक जो है वो किससे डिवाइड होना चाहिए, दो से। अगर अंतिम अंक दो से डिवाइड होता है तो इसका मतलब कि वो पूरी संख्या दो से डिवाइड हो जाएगी। ठीक है, ऐसे ही मान लीजिए हम यहां देखें कि कोई नंबर चार से कब डिवाइड होगा, कोई नंबर चार से कब डिवाइड होगा, तो आपको कितने अंक देखने हैं, अंतिम दो देखने हैं, आखिरी के दो डिजिट, अंतिम दो अंक, अंतिम दो अंक अगर, अंतिम दो अंक किससे डिवाइड होते हैं साहब, चार से, तो पूरी संख्या भी चार से डिवाइड हो जाएगी। ऐसे ही कोई नंबर आठ से कैसे डिवाइड होगा, कैसे पता चलेगा? जल्दी बैठो बेटा, टाइम पास मत करो। चलो, अगर हमसे कोई पूछा जाए कि कोई नंबर आठ से डिवाइड कब होगा, तो आपको क्या देखना है, अंतिम तीन। ये पावर क्या दिखा रही है कि हमें कितने अंक चेक करना है, कितने आखिरी के नंबर लेना है ताकि वो आठ से डिवाइड हो जाए। तो दो की पावर कितना आ रहा है, तीन, मतलब आपको अंतिम तीन अंक लेना है। आखिरी के तीन अंक अगर आठ से डिवाइड होते हैं तो वो पूरा का पूरा नंबर चाहे कुछ भी हो वो किससे डिवाइड हो जाएगा, आठ से डिवाइड हो जाएगा। ऐसे ही अंतिम चार अंक अगर डिवाइड हो रहा है किससे? सोलह से, तो पूरा नंबर सोलह से डिवाइड हो जाएगा। तो ये था अंतिम चार अंक। अगर आखिरी के, अगर आपको ये पता करना है, अगर आपको ये पता करना है कि कोई नंबर सोलह से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, कोई नंबर सोलह से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आपको क्या करना है, उस बड़ी संख्या के आखिरी के कितने नंबर देखना है, चार। उन चार नंबर को सोलह से डिवाइड करके देख लो, अगर ये हो रहा है तो आपका जो है पूरा नंबर किससे डिवाइड हो जाएगा, चार से डिवाइड सोलह से, सोलह से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, यहां तक चलो तो दो तीन एग्जाम्पल देख लेते हैं अपन। जैसे मान लो मैंने एक नंबर लिखा, हम्म, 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 हम्म। चलो जैसे मान लो मैंने एक नंबर लिखा यहां पर, कुछ भी लिख सकते हैं ऐसे ही, कहां तक गया, मान लो 76 लिख दिया और मैंने कहा क्या ये नंबर, क्या ये नंबर चार से डिवाइड हो जाएगा, तो आप क्या करोगे, चार से डिवाइड होने के लिए कितने अंतिम दो अंक देखना है, तो अंतिम दो मतलब इस छिहत्तर को डिवाइड करके देख लो, क्या छिहत्तर चार से डिवाइड हो रहा है, हो रहा है। रिमाइंडर कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। रिमाइंडर जीरो है मतलब ये जो नंबर है ये कुछ भी हो, कुछ भी हो, किससे डिवाइड हो जाएगा, चार से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। ऐसे मान लो एक और सवाल हमने दूसरा ले लिया, मैंने लिखा नंबर कुछ भी हो सकता है ना, मैं ऐसे लिख रहा हूं, मान लो मैं लिख दिया एक सौ तेरह, एक सौ चौदह आ गया यहां तक, ठीक है, ऐसे नंबर आ गया। और मैं कह रहा हूं क्या ये नंबर, क्या ये नंबर सोलह से डिवाइड हो जाएगा, तो आपको आखिरी कितने डिजिट देखना है, सोलह से डिवाइड होने के लिए आपको अंतिम कितने नंबर देखना पड़ेगा, चार। सोलह को हम क्या लिख सकते हैं, दो की घात चार, तो चार आखिरी के नंबर देखोगे, आखिरी के चार कौन से हैं, इकतीस चौदह। क्या ये सोलह से डिवाइड हो रहा है, चेक करो जरा, सोलह एकम सोलह, सोलह दो बत्तीस, माइनस का एक रिमाइंडर हो जाएगा ना। तो आपको ये देखना है कि रिमाइंडर कितना बच रहा है, रिमाइंडर हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो आप सोलह का भाग दोगे पंद्रह बचेगा, एक सौ इक्यावन हो जाएगा, सोलह में एक सौ चौवालीस कितना बच जाएगा, फिर से एक सौ इक्यावन चौवालीस सात बच जाएगा, बचेगा कितना, चौहत्तर हो जाएगा। तो सोलह का पढ़ा फिर बोलोगे सोलह पंजे अस्सी होता है। चलो बैठो, कितना रिमाइंडर बच रहा है, चौसठ, चौसठ आया, चौहत्तर था तो दस रिमाइंडर बच गया है ना, कितना रिमाइंडर बच गया, दस, दस ही बच रहा है, चेक कर लेना एक बार, ठीक है। तो हमने जब इसको भाग दिया आखिरी के चार नंबर को तो दस रिमाइंडर बच रहा है। इसका क्या मतलब हुआ कि रिमाइंडर बच रहा है, मतलब ये जो नंबर है ये सोलह से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा। आ गई बात समझ में? तो यहां से हमें ये पता चला कि हमने, हमें आखिरी के कितने नंबर देखना है, आखिरी के कितने नंबर। जैसे मान लो आप आपसे पूछ ले कि कोई नंबर बत्तीस से डिवाइड कब होगा, तो आप क्या करोगे, बत्तीस को क्या लिखोगे, दो की पावर पांच, मतलब आखिरी कितने नंबर देखना पड़ेगा आपको, पांच। आखिरी के पांच नंबर लेना है, अगर वो पांच नंबर सोलह से डिवाइड हो रहे हैं तो पूरी संख्या सोलह से डिवाइड हो जाएगी। आ रही बात समझ में? चलो तो ये था किसका रूल? दो का, चार का और आठ का। ऐसे किसका रहेगा? सोलह का, ऐसे किसका रहेगा? बत्तीस का। अब अगर हम दूसरे पॉइंट की बात करें तो अगला जो टॉपिक है, मतलब आपके पास तीन कंडीशन हो चुकी है। दो से कब भाग जाएगा, चार से कब भाग जाएगा, आठ से कब जाएगा, ये आपको पता है। आगे देखिएगा, अगर कोई नंबर पांच से डिवाइड हो रहा है तो वही कहानी फिर से। पांच का मतलब क्या होता है, हम पांच को क्या लिख सकते हैं साहब? पांच को हम लिख सकते हैं पांच की पावर एक। पांच को क्या लिख सकते हैं? पांच की पावर एक, मतलब आखिरी कितना नंबर देखना हमको? एक। पांच की पावर दो, पच्चीस को क्या लिख सकते हैं? पांच की पावर दो। इसका मतलब पच्चीस से कोई नंबर डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो कितने नंबर देखना पड़ेगा आखिरी के? दो। ऐसे ही 125 अगर मैं लिख दूं तो 125 का मतलब क्या हुआ? पांच की पावर तीन, मतलब आखिरी के तीन नंबर अगर, अगर 125 से डिवाइड हो रहे हैं तो वो नंबर भी किससे डिवाइड हो जाएगा? 125 से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है ना। तो एग्जाम्पल फिर से देख लेते हैं अपन दो तीन। जैसे मान लो मैंने फिर से कुछ नंबर लिखे, ये नोट्स मैं आपको भेज दूंगा, ठीक है। चलो पहला सवाल हमने लिखा, मैंने लिखा वही लिख लें, नंबर कुछ भी हो सकता है इसलिए मैं ऐसे लिख रहा हूं। यहां पर लिखा मैंने 130, 131, ठीक है, और इसको डिवाइड किससे कर रहे हैं हम? पांच से। तो आप खुद सोचो, पांच से डिवाइड होने के लिए हमें कितने नंबर देखना पड़ेगा आखिरी का? एक। क्या एक में पांच का भाग जाता है? नहीं जाता है। बचेगा कितना? एक। तो यहां पर रिमाइंडर कितना आ जाएगा? एक। रिमाइंडर आ रहा है, इसका क्या मतलब हुआ कि ये पांच से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा। ऐसे ही एक और हमने एग्जाम्पल ले लिया, मैंने यहां पर लिख लिया one two three four five, आखिरी में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो अब आपको आखिरी में कितने नंबर लेने पड़ेंगे? पच्चीस मत लो, यहां पर पचहत्तर ले लेते हैं। चलो किससे डिवाइड करना है इसको? पच्चीस से। तो पच्चीस से कोई नंबर कब डिवाइड होगा? जब उसके आखिरी के कितने नंबर? दो। आखिरी के दो मतलब पचहत्तर, पच्चीस से डिवाइड हो रहा है क्या? हो रहा है। तो रिमाइंडर कितना आ रहा है? जीरो आ रहा है। इसका मतलब कि ये जो बड़ा सा नंबर है ये पच्चीस से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। एग्जाम में कैसे सवाल आएंगे अपन डिस्कस करेंगे, पहले कहानी को समझ लेते हैं और कैसे एग्जाम में आए थे कांस्टेबल में वो भी डिस्कस कर लेंगे। चलिए एक और नंबर कोई सा भी ले लो। ऐसे ही आपने अगर कुछ लिख लिया, यहाँ पर क्या लिख दिया आपने लास्ट में, तीन सौ पचहत्तर लिख दिया, ठीक है, बटे में लिखा एक सौ पच्चीस। क्या ये नंबर एक सौ पच्चीस से डिवाइड होगा? तो आपको पूरे नंबर को डिवाइड नहीं करना है, आपको केवल क्या करना है, आपको केवल और केवल लास्ट के तीन डिजिट। एक सौ पच्चीस का मतलब होता है पांच की घात तीन, मतलब आखिरी कितने नंबर देखना आपको? तीन नंबर देखना। आखिरी के तीन नंबर ये रहे। क्या एक सौ पच्चीस से डिवाइड हो रहा है? हो रहा है। हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हो रहा है। तो इसका मतलब रिमाइंडर यहां पर कितना आ रहा है? जीरो। इसका मतलब कि ये भी, ये भी किससे? एक सौ पच्चीस से पूरा पूरा डिवाइड होगा। इसका मतलब कि अगर आपसे पूछ ले कि छह सौ पच्चीस से कोई नंबर डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप क्या करोगे? पांच की घात चार, मतलब आखिरी कितने नंबर देखना पड़ेगा आपको? चार नंबर देखना पड़ेगा, ठीक है ना। एक और तरीका है इसका, एक और इसका तरीका है, अगर आप चाहो तो वैसे भी कर सकते हो। जैसे मान लो मेरे पास कोई बड़ा सा नंबर लिखा है, ठीक है, और बटे में क्या लिखा है? पच्चीस। तो इसको 25 से भाग देने के बजाय हम एक काम और कर सकते हैं, चार का गुणा भी कर सकते हैं। ऊपर भी चार का गुणा करेंगे, नीचे भी चार का गुणा करेंगे, तो ऊपर क्या हो जाएगा, गुणा करने पर जो नंबर आएगा वो आ जाएगा, नीचे सौ आ जाएगा। सौ आने का क्या फायदा हो गया सर, कि अब अगर यहां दो जीरो हैं, इसका गुणा करने पर अगर यहां दो जीरो आ रहे हैं तो ये कट जाएगा, नहीं तो नहीं कटेगा। हाँ या ना? ये एक तरीका हो गया, पर अभी हम डिजिटल पढ़ रहे हैं तो यहां पर इसको अप्लाई नहीं करेंगे। ऐसे अगर मान लो यहां पर कोई नंबर होता, कोई नंबर होता है ना, और नीचे लिखा 125, 125 का मतलब क्या होता है, पांच पांच कितनी बार है, तीन बार है, मतलब दूल्हे तो हैं पर कौन चाहिए, दुल्हने चाहिए। तो आपने क्या किया, दो दो तीन बार, दो दो तीन बार मतलब आठ से गुणा कर दिया। अब आठ से जब इसको गुणा करोगे तो नीचे कितना हो जाएगा, हजार। अरे तीन शादियां हुई तो नीचे हो जाएगा हजार। इसका गुणा करने पर अगर यहां तीन जीरो आते हैं, अगर इसका गुणा करने पर यहां तीन जीरो आ जाते हैं आखिरी में, तो इसका मतलब ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, अदरवाइज नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? तो ये एक तरीका भी हो गया, पर इसको अपन यहां अप्लाई नहीं करेंगे, या ये जब हमारा कोई कैलकुलेशन कहीं रुक रहा होगा सॉल्यूशन में तो वहां हम अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल हम divisibility rule पढ़ रहे हैं तो ये आपको चीजें आनी चाहिए। तो ये हमारे पास कितने नियम हो गए सर, दो से, चार से और आठ से, पांच से, पच्चीस से और एक सौ पच्चीस से। आगे डिस्कस करते हैं। चलो तो अब हम बात करेंगे तीन और नौ की। ये भी हमने कल डिस्कस किया था, एक बार फिर से रिपीट कर रहे हैं। तो तीन से कोई नंबर कब डिवाइड होगा, इस केस में आपको क्या करना है, आपको यहां पर यह देखना है कि डिजिट सम, अंकों का योग किससे डिवाइड होना चाहिए, तीन से। अगर किसी संख्या के अंकों का योग तीन से डिवाइड हो जाए तो वो संख्या भी तीन से डिवाइड होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर हम एक उदाहरण ले लें, जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया, चलो मैंने लिख दिया वन टू थ्री फोर, ऐसे लिख दिया भाई, कहां लिख दिया यहां पर तीस लिख दिया, और डिवाइड बाय लिखा हुआ है मैंने तीन, ठीक है। क्या ये नंबर तीन से डिवाइड होगा? कैसे? आखिरी के नंबर तो है ना उठाना है यहां से, तीस को डिवाइड करके नहीं देखना है, सारे डिजिट का क्या करना है, सम। किसका सम करना है, एक से लेकर तीस तक की गिनती का, और वो तुम्हें आता है। अगर मैं एक से तीस तक की गिनती का सम करूं तो आपको पता है कि एक से तीस तक की गिनती है, सम कैसे करते हैं, first plus last divide by two, multiply number of data कितने हैं, तीस है। अगर आप डिवाइड करोगे तो यहां आएगा पंद्रह, इकतीस गुणा पंद्रह आया सर, इकतीस गुणा पंद्रह, तो पंद्रह या पैंतालीस, चार सौ पैंसठ, चार सौ पैंसठ आ रहा है। सारे डिजिट को जोड़ा तो ये आ गया, तीस तक के डिजिट को जोड़ दिया तो चार सौ पैंसठ आया। अब आप चार सौ पैंसठ को देखो, क्या ये नंबर तीन से कटता है? सारे अंकों का योग, इसका योग करोगे तो चार और छह दस और पांच पंद्रह हो गया, पंद्रह तीन से कटता है, मतलब ये नंबर भी तीन से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। अंकों का योग करना आपको आता है। हाँ, यहां पर एक फायदा ये हो गया कि यहाँ पर एक कंटिन्यू सीरीज थी तो हम जोड़ पाए, अगर कंटिन्यू सीरीज नहीं होती तो हम जोड़ नहीं पाते, पर उस केस में वो आपको ऐसा देता भी नहीं, क्योंकि डेश डेश का मतलब फिर वहां नहीं होता। अगर मान लो ये नंबर मैं बदल बदल के लिख दूं तो फिर मैं यहाँ डैश डैश नहीं लगा सकता ना, क्योंकि अब इस डैश डैश का कोई मतलब नहीं है। पर चूंकि ये कंटिन्यू था एक दो तीन चार पांच, तो उसमें डैश डैश का मतलब होता है कि पांच के बाद छह सात आठ नौ है, ठीक है यहां तक।
तो हमने क्या किया, सारे डिजिट का सम किया, सारे के सारे जो नंबर हैं उनका योग किया और ये पता किया कि क्या इनका योग तीन से डिवाइड हो रहा है, है ना। अंकों का योग किससे डिवाइड होना चाहिए, तीन से। कोई बड़ा सा नंबर है उसके सारे अंकों को जोड़ने के बाद, जोड़ने के बाद जो आंसर आ रहा है उसमें तीन का भाग अगर जा रहा है तो उस बड़े नंबर में भी तीन का भाग पक्का पक्का जाएगा। ऐसे नौ में भी होता है, अगर कोई नंबर नौ से डिवाइड हो रहा है तो कैसे पता करेंगे नौ से डिवाइड हो रहा है, कुछ भी लिख लो, two five three nine eight seven five two seven. देखो एग्जाम में हो क्या रहा था, कांस्टेबल के एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आ रहे थे या और भी एग्जाम्स में आते रहते हैं कि भाई आपको ये बोला है कि इनमें से कौन सा, चार उत्तर दिए होंगे, ऐसे चार नंबर लिखे होंगे नीचे, option A, option B, option C, option D. कैसे नंबर होंगे चारों के चारों, ऐसे बड़े बड़े नंबर होंगे। तो आपसे पूछेगा कि इन चारों में से कौन सा नौ से पूरी तरह विभाजित हो रहा है या नहीं हो रहा है। तीन नंबर ऐसे होंगे जो पूरी तरह विभाजित हो जाएंगे, एक नहीं होगा। उस केस में क्या पूछेगा कि कौन सा विभाजित नहीं हो रहा है। और कभी कभार ऐसा होगा कि एक ही नंबर डिवाइड हो रहा होगा, तीन नंबर डिवाइड, तो उस केस में पूछेगा कि इनमें से कौन सा डिवाइड हो रहा है। दोनों चीजें हैं। तो अगर आपसे पूछ लिया कि इनमें से कौन सा डिवाइड हो रहा है तो वहां पर आप हर एक नंबर को नौ से भाग दे दे के नहीं देख सकते हो, क्योंकि पहले नंबर को आपने भाग दे के देखा नहीं गया, इसका मतलब टाइम आपका बहुत गया उसमें। फिर दूसरे को देखा, मान लो डी वाला ऑप्शन है तो आपका बहुत सारा टाइम खराब हो जाएगा। उस केस में हम क्या करते हैं, सारे नंबर का डिजिट सम करना थोड़ा सा आसान हो जाता है। चारों ऑप्शन के अगर हम डिजिट सम करेंगे तो थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो आप क्या करोगे, इनका डिजिट सम करोगे। तो यहां पर डिजिट सम करो, कितना आ रहा है, पांच और दो सात, सात और तीन दस। एक और काम कर सकते हो, जहां नौ हो जाए, जब हमें नौ से डिवाइड ही करना है तो नौ को काट दो, उसके आगे काउंट ही मत करो। तो आप नौ को काट भी सकते हो, ये नौ हटा दिया, सात और दो नौ ये हटा दिया, और क्या हट रहा है साहब, सात और दो कौन सा, ये वाला सात और ये वाला दो, नौ हो गया। अब बचा क्या, पांच पांच दस और तीन तेरह, तेरह में नौ का भाग दोगे, एक और बचा है कुछ, आठ भी बचा है, तेरह और आठ इक्कीस, इक्कीस में सात से भाग जा रहा, सॉरी इक्कीस में नौ का भाग जा रहा है क्या, नहीं जा रहा है। इसका मतलब नौ दो अट्ठारह, रिमाइंडर कितना बचेगा इस केस में, रिमाइंडर आपका जो है वो तीन बच जाएगा। रिमाइंडर कितना बच जाएगा, तीन बच जाएगा। बात समझ रहे हो? तो इसका क्या मतलब हुआ साहब कि ये नौ से पूरा पूरा डिवाइड नहीं होगा, रिमाइंडर बच रहा है, हाँ या ना। तो आपको ये चीजें समझ में आ चुकी है। अच्छा, इनमें कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं था जितना अभी हमने पढ़ा। दो वाला रूल, ठीक है, पांच वाला रूल, ये दो वाला था एक, ये पांच वाला था, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तीन वाले में भी कोई दिक्कत नहीं है। अब कहानी जो उलझ रही है वो कहां उलझ रही है कि जो आपकी अभाज्य संख्याएं होती है, अभाज्य समझते हो, पहले पढ़ा हुआ है हमारा अभाज्य क्या होता है। तो अभाज्य संख्याओं में कहानी उलझती है, जैसे ग्यारह वाली कहानी होगी। अच्छा, ग्यारह वाला भी कल हमने डिस्कस किया था, यहां पर मैं दो रूल डिस्कस करूंगा ग्यारह वाले केस में। अब कहानी आती समझने वाली, ठीक है। अब जो चीजें आएगी यहां से थोड़ी सी आपको नहीं लगेगी। जैसे देखिए, ग्यारह से विभाज्यता का नियम हमने पढ़ा था कि अगर कोई नंबर ग्यारह से कब डिवाइड हो रहा है, ठीक है, ग्यारह से कोई नंबर तब डिवाइड होता है, है ना, उसके विषम स्थान के अंकों का योग। क्या लिखा था हमने कल, विषम स्थान अंकों का योग, है ना, अंकों का योग माइनस क्या करें उसमें से, सम स्थान अंकों का योग, सम स्थान अंकों का योग। ये जो है, ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितना आना चाहिए साहब? ये डिफरेंस या तो जीरो आए या तो ग्यारह का पहाड़ा है, मतलब ग्यारह बाईस तैंतीस ये आना चाहिए। बात समझ रहे हो? अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब वो नंबर पक्का पक्का किससे डिवाइड हो जाएगा? ग्यारह से। कहने का मतलब क्या है, जैसे मान लो मैंने नंबर लिख दिया टू थ्री नाइन, या एक छोटा सा नंबर लेते हैं, तेरह सौ इकतीस लेते हैं, क्योंकि हमें पता है ये ग्यारह से क्या होता है, पूरा पूरा डिवाइड होता है, ठीक है। तो आप ये देखोगे कि सम स्थान और विषम स्थान का मतलब क्या, विषम स्थान मतलब पहले नंबर वाला और तीसरे वाला, तो इनका जोड़ कितना आ रहा है चार। सम स्थान मतलब दूसरा और चौथा, इसका जोड़ भी कितना आ रहा है चार। अगर आप चार और चार को माइनस करोगे तो आंसर कितना आएगा जीरो। सर ग्यारह का जो रूल है वो यही तो कहता है कि इसका जो आंसर आना चाहिए क्या आना चाहिए, या तो जीरो आना चाहिए या तो ग्यारह का पहाड़ा आना चाहिए। तो जीरो आ गया, इसका मतलब ये ग्यारह से पूरा पूरा डिवाइड, ये ग्यारह से पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। एक और नंबर अपन ले लेते हैं, ठीक है। अगर एक और नंबर अपन लेके देखें, चेक करें कि क्या चीजें आ रही है, तो कोई सिंपल सा एक नंबर लेते हैं। मैं ग्यारह से किसी को भी मल्टीप्लाई कर सकता हूं। ग्यारह मल्टीप्लाई कर लिख ले सात आठ नौ, तो आ रहा है आठ सात, क्या लिखा है आठ छह सात नौ, है ना। क्या ये नंबर ग्यारह से डिवाइड होता है? बताओ, होता है कि नहीं होता है? क्योंकि हमने ही मल्टीप्लाई किया होता है वो तो आठ छह सात नौ। तो हम क्या करेंगे, इनका जोड़ करेंगे, कितना आएगा आठ और सात पंद्रह, नौ और छह पंद्रह, माइनस करो कितना आएगा जीरो। इसका मतलब ये भी, ये भी किससे डिवाइड हो जाएगा, पूरा पूरा ग्यारह से डिवाइड हो जाएगा। ये भी पूरा पूरा जो है ग्यारह से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। तो ये दो एग्जाम्पल हमने यहां पर देखे ग्यारह से डिवाइड होने के। पर यहां पर एक चीज और आती है, क्या ये रूल हर अभाज्य संख्या में काम करेगा? क्या ये रूल जितनी भी अभाज्य संख्या है, जैसे सात हो गया है ना, सात के बाद तेरह हो गया, क्या इन सब में ये रूल डिवाइड का फॉलो करेगा, है ना? तो अगर आपसे मान लो फिर वही आप एग्जाम में क्या पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा ग्यारह से पूर्णतः विभाजित है, चार उत्तर होंगे, चार बड़े बड़े नंबर होंगे, मतलब उसमें कम से कम मान के चलो दस दस बारह बारह डिजिट होंगे। तो उसको अगर आप ग्यारह से डिवाइड करने जाओगे तो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा, वहां पर उस केस में आपको थोड़ा सा जल्दी आना चाहिए आंसर। तो अब ये रूल तो ग्यारह के लिए है ही, पर एक और रूल ग्यारह के लिए है, और वो जो रूल होगा वो सबके लिए होगा, मतलब ग्यारह के लिए भी होगा, सात के लिए भी होगा, तेरह के लिए भी होगा, उन्नीस के लिए भी होगा, हर एक अभाज्य संख्या के लिए रूल अप्लाई हो जाएगा, उसको हमें समझना है। अगर वो समझ ले तो हमारे टॉपिक खत्म हो गया, ठीक है। उसके बाद हमें केवल करना है प्रैक्टिस क्वेश्चंस की। चलिए, तो क्या होता है पहले समझते हैं। जैसे मान लो इक्कीस की बात करें, सात का रूल हमने समझा था कल, है ना। तो सात का रूल क्या होता है, मैं यहां पर लिख देता हूं। जो सात से विभाज्यता का रूल है, सात से सात का विभाज्यता का रूल जो है, सात से विभाज्यता, कुछ पूछना हो तो पूछ भी सकते हो ना भाई बीच में, अगर कोई डाउट आ रहा है तो आप लोग पूछ लो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ से चीजों को छोड़ के बढ़े तो फिर दिक्कत आएगी। देखो जरा भाई, सात से विभाजक का रूल क्या होता है, कोई नंबर सात से कब डिवाइड होता है? जैसे मान लो एक छोटा सा नंबर लेते हैं ताकि हम समझ पाए। क्या आपको पता है इक्कीस सात से कटता है? अच्छा इक्कीस से कोई और नंबर बोलो जो सात से कटता हो, तीन सौ तिरतालीस है ना, सात चौक अट्ठाईस बचा कितना, दो सौ तिरतालीस या तीन सौ तिरतालीस? पक्का तीन सौ तिरतालीस जो है वो सात से कटता है, सात चौक अट्ठाईस बचा कितना, छह, सात नाम तिरसठ। तो ये हमें पता है कि सात से कटता है, पर अगर हम नियम की बात करें तो क्या होगा, तो आपको करना कुछ भी नहीं है। ये जो लास्ट का नंबर है ना, इस लास्ट के नंबर का डबल, इस लास्ट के नंबर का क्या करना है हमें, डबल करना है। तो तीन दो छह यहां से क्या कर दो, माइनस कर दो, कितना बचेगा, अट्ठाईस। ये बात समझ में आ रही है आपको? अब ये अट्ठाईस सात से डिवाइड हो रहा है क्या? हो रहा है। तो आपको यही पता करना है कि ये बड़ा नंबर था, अब बड़े नंबर में भाग देना थोड़ा कठिन था, अगर नंबर छोटा सा आ जाएगा तो भाग देना थोड़ा सा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो अट्ठाईस जो है, अट्ठाईस जो है वो सात से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब कि ये नंबर भी सात से डिवाइड होगा। तो मैं कह सकता हूं, मैं कह सकता हूं भाई कि अट्ठाईस अगर सात से डिवाइड होता है तो तीन सौ तिरतालीस भी किससे डिवाइड होगा, सात से डिवाइड होगा। तीन सौ तिरतालीस भी जो है वो सात से डिवाइड होगा। ये एक तरीका हो गया। इसमें किसी को डाउट हो तो बताओ भाई, क्लियर है ये? चलो तो आगे एक और टॉपिक, एक और क्वेश्चन लेते हैं, एक और डाउट आपका जो होगा क्लियर होगा यहां से, ठीक है। तो यहां पर एक सवाल फिर से लेते हैं, आप बताओ क्या लेना चाहिए, ऐसा कोई नंबर जो सात से डिवाइड हो रहा हो या नहीं हो रहा हो, दोनों ले सकते हो। अगर नहीं हो रहा होगा तो नहीं बताएंगे, हो रहा होगा तो ये बताएंगे कि डिवाइड हो रहा है। तो कोई सा भी एक नंबर ले लो, यहीं से ले लो। चलो सेवन मल्टीप्लाई चार पांच आठ नौ छह कितना आ रहा है, बत्तीस बारह बहत्तर, ठीक है। तो एक नंबर हमने लिया बत्तीस बारह बहत्तर, सही लिखा है मैंने, ठीक है ना, दिख नहीं रहा है। चलो तो क्या ये नंबर सात से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है? अच्छा ये एक नंबर हुआ, एग्जाम में से चार उत्तर होंगे, आपको चारों को चेक करना पड़ेगा। आपकी किस्मत अच्छी होगी अगर पहला ही ऑप्शन सात से डिवाइड हो रहा होगा तो, क्योंकि बाकी को चेक नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये नंबर सात से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है तो कैसे पता करेंगे साहब? आखिरी के नंबर का डबल यहां माइनस होगा, मतलब चार माइनस करेंगे, चार माइनस करेंगे तो आप खुद सोचो सात में से चार के कितना बचेगा, तीन, तो ये तो वही आएगा तीन दो एक दो, इसका डबल क्या माइनस करेंगे, छह, बारह में से छह जाएगी तो छह बचेगा, तो कितना आ जाएगा आपका, चाहो तो घटाओ या डायरेक्टली लिख दो, पर मैं घटा देता हूं भाई। इसका डबल कितना हो गया, चार, माइनस करें तो कितना बचा, three two one two three, इसका डबल छह, माइनस करें तो बारह में से छह गया कितना बचा, छह, यहां जीरो टू थ्री, फिर इसका डबल क्या हो गया, बारह, माइनस करें कितना आ जाएगा बोलो, तीन सौ आठ। अब आपकी अगर अंतरात्मा बोले कि इसको डिवाइड करके देख लेना चाहिए तो देख लो, अदरवाइज़ फिर से एक बार कर सकते हो। आठ का डबल कितना हो गया? सोलह। बचा कितना? क्या चौदह सात से डिवाइड होता है? अगर ये डिवाइड होता है तो तीन सौ आठ भी डिवाइड होगा, ये भी डिवाइड होगा और ये भी डिवाइड होगा और ये भी डिवाइड होगा। सात से ये डिवाइड होता है ना चौदह, तो सात से तीन सौ आठ भी डिवाइड होता है, करके देख लो। सात इक्कीस, बचा कितना? नौ, सात का अंठानवे भाग जाएगा चौदह बार, ठीक है। ये भी सात से डिवाइड होगा, ये भी होगा और तो ये सारे के सारे नंबर किससे डिवाइड होंगे? सात से। तो ये कहानी तो समझ में आ गई कि सात से डिवाइड कैसे होता है, पर मेरी बात को समझना, कुछ पूछना है किसी को? हाँ, किसके पीछे? हाँ तो भी माइनस करो ना, हो जाएगा, करके देखो, बताता हूं मैं, है ना। एक मिनट, अपन शून्य ले लेते हैं, जीरो ही होगा, पर एक नंबर तो गायब हो जाएगा ना यहां से। भाई आप पीछे तो जा ही रहे होंगे, कुछ भी कर लो, एक नंबर ले लेते हैं। जैसे देखो, इनका कहना है कि अगर मैं ऐसे ले लूं थ्री पर वो डिवाइड होना चाहिए, चलो ऐसे ले लेते हैं, ये समझने वाली बात हो गई। ये तो हमें दिख रहा है सात से डिवाइड होता है, दिख रहा है नहीं दिख रहा है, पर आप अगर इसका डबल करोगे तो जीरो ही आएगा, माइनस करोगे कितना आ जाएगा? सात हजार। फिर इसका डबल जीरो हो जाएगा, माइनस करो कितना आएगा? सात सौ। फिर ये कितना आ जाएगा? सत्तर आ जाएगा। फिर कितना आ जाएगा? सात आ जाएगा। तो सात अगर डिवाइड होता है, मतलब नंबर तो कम ही होना है ना, क्योंकि हम पीछे वाले गायब भी करते जा रहे हैं, तो कुल मिला के संख्या धीरे धीरे करके छोटी हो ही जानी है। नहीं समझ में आई बात? ठीक है, इनको ऐसा लगा कि जीरो हो जाएगा तो फिर नंबर वैसा का वैसा ही रहेगा, वैसा नहीं रहेगा, एक नंबर तो हम वैसे भी यहाँ से गायब ही कर रहे हैं वो, तो ऐसे करके एक एक कम होते जाएगा ना, ठीक है ना। चलो अब हम इस रूल को और डिटेल में समझने की थोड़ी सी कोशिश करते हैं, थोड़ा सा इस पर रिसर्च करने की कोशिश करेंगे। रिसर्च क्या करेंगे ध्यान देना जरा। जैसे मान लो सात को मैं क्या लिख सकता हूं साहब, ये बताओ, इसको अलग पेज पे लेते हैं, चीजें डिटेल में समझेंगे। चलो हमने क्या किया, एक नंबर लिया कौन सा, तीन सौ तिरतालीस। कौन सा नंबर लिया था? तीन सौ तिरतालीस, है ना। और क्या चेक किया था, क्या ये नंबर सात से डिवाइड होता है? हमने क्या चेक किया, क्या ये नंबर सात से डिवाइड होता है या नहीं होता है। तो हमने क्या किया, इस नंबर का डबल करके करते थे। क्या करते थे हम, सात से डिवाइड होने के लिए हम क्या करते थे, कोई नंबर सात से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इसके लिए हमने इसको डबल करके यहाँ डबल करके छह किया, यहाँ कितना आ गया अट्ठाईस। अट्ठाईस सात से डिवाइड हो रहा है, मतलब ये भी डिवाइड हो जाएगा और ये भी हो जाएगा। तो ये तो बात हो गई सात की। पर अगर मैं ग्यारह की बात करूं, अगर मैं ग्यारह की बात करूं तो ग्यारह से डिवाइड होगा या नहीं होगा, तो हमने ग्यारह का रूल एक पढ़ा है, पर हम ग्यारह वाला वो रूल नहीं लगाएंगे, दूसरा लगाने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ग्यारह से कोई नंबर कब डिवाइड होगा उसको कैसे चेक करेंगे, जैसे मान लो लिख दिया मैंने तेरह सौ इकतीस, ठीक है। तो यहां पर भी आप रूल लगा सकते हो, लास्ट वाले डिजिट को क्या करना है, नहीं, बस वही समझना है। कभी डबल करना पड़ेगा, कभी टिबल करना पड़ेगा, कभी चार गुना करना पड़ेगा, कभी पांच गुना करना पड़ेगा इसमें। तो अब हमें समझना केवल इतनी सी ही बात है, समझना केवल कितनी सी बात है कि कब डबल करना है, कब टिबल करना है, कब चार से गुणा करना है, कब पांच से गुणा करना है। ये अगर आप समझ गए तो आप कोई सा भी अभाज्य संख्या, चाहे तिरतालीस क्यों ना हो, तिरपन क्यों ना हो, आप कर लोगे, ठीक है। प्रगति।
ठीक है, तो इसको डबल करना है कि क्या करना है वो समझो। पहले आप इस 11 को देखो, अगर मैं 11 को ऐसे लिखूं तो क्या तुम्हें कोई दिक्कत? 11 को मैं लिखूं अगर 10 धन 1 तो क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम है क्या? है क्या? अच्छा, 10 धन 1 को मैं लिख सकता हूं 1 गुणा 10 धन 1, ठीक है। तो समझने वाली बात यह है कि 11 वाले केस में हमें नंबर का क्या करना है, डबल नहीं करना है। एक बार और 7 को भी लिख लेते हैं, चीजें और क्लियर हो जाएगी। चलो मैं 7 को लिखता हूं, 7 को मैं क्या लिख सकता हूं, डबल करना टेबल करना बाद में समझेंगे, पहले ही समझो। 7 को क्या लिख सकता हूं? नहीं, आपको ऐसा करना है कि ये राउंड फिगर में जाए। सात इक्कीस, ठीक है, सात या इक्कीस, तो 21 को आप लिख सकते हो 20 धन 1। ध्यान देना जरा, थोड़ी देर पेशेंस समझना, चीजें समझ में आ जाएगी। सबसे पहले तो हमें ये जो नंबर है ना जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं उसको राउंड फिगर में ले जाना, राउंड फिगर के आसपास, मतलब या तो उसको 19 बनाओ, या तो 9 बनाओ, या तो 11 बनाओ। देखो या तो 9 या तो 11, किसके आसपास आ गया 10 के। या तो उसको 19 बनाओ या तो 21 बनाओ, किसके आसपास आ गया 20 के। या तो 29 बनाओ या 31 बनाओ, किसके आसपास आ गया 30 के। तो आपको पहले कोशिश ये करना है। अब ये तो ऑलरेडी 10 के पास ही था तो हमने इसको कुछ भी नहीं किया, बात समझ रहे हो। पर ये 10 के आसपास नहीं है तो हमने इसको किया सात दो चौदह, सात इक्कीस, इक्कीस अगर हो जाएगा तो ये 20 के आसपास आ जाएगा। और 21 को हम कैसे लिख सकते हैं? अच्छा 20 को हम कैसे लिख सकते हैं साहब? दो गुणा दस प्लस एक। तो हमने जब माइनस किया था तो सात वाले केस में क्या किया था, नंबर का आखिरी के जो नंबर था उसका क्या किया था, डबल किया था ना, ये डबल है वो। थोड़ा सा समझ में आया, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा, कि डबल क्यों किया था। 11 के केस में हमें क्या करना पड़ेगा आप खुद बताओ, कुछ भी नहीं करना है, वही वाला घटाना है, सिंगल। बात समझ में आ रही है? अच्छा मान लो सात की जगह मैं एक और दूसरा नंबर ले लूं, मान लो मैंने तेरह ले लिया। अब आप बताओ तेरह का राउंड फिगर ले जाए तो क्या करेंगे, तेरह तिया उनचालीस, किसके पास आ गया वो, चालीस के। और उनचालीस को अपन क्या लिख सकते हैं, चालीस माइनस एक, और चालीस को अपन लिख सकते हैं चार गुणा चार गुणा दस माइनस एक। ये लिखना पहले समझ लो, अगर ये लिखना समझ गए तो आपको ये दिक्कत खत्म हो जाएगी कि गुणा किससे करना है लास्ट नंबर को, हमेशा लास्ट नंबर को ही करना है गुणा, और किसमें से माइनस करना है, बचे हुए नंबर में से माइनस करना है। पर लास्ट नंबर का कितने से गुणा करना है ये समझने वाली कहानी है बस। तो 11 वाले केस में लास्ट नंबर को किससे गुणा करना है, एक से, तो एक से गुणा करने से कोई फायदा ही नहीं है। जैसे हमने सात वाले में देखो, सात वाले में क्या किया था, आखिरी के नंबर का क्या था, क्या किया था, डबल। कहने का मतलब ये कि डबल ही क्यों किया, ये मैं समझाना चाह रहा हूं। तो आप इस सात को जरा ऑपरेशन को देखो क्या हुआ है, सात इक्कीस, इक्कीस मतलब बीस और एक, तो ये जो दो आया ना इसकी वजह से हमने डबल किया है। यहां कितना है दो, तो हम सात के जब कोई नंबर सात से डिवाइड होगा तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे उसको, दो से, किसको, आखिरी वाले नंबर को। अब अगर हम ग्यारह की बात करें, ये वाला ग्यारह से, तो ग्यारह वाला क्या केस क्या कहता है कि आखिरी नंबर को किससे मल्टीप्लाई करो, मतलब कुछ करना ही नहीं है, एक से मल्टीप्लाई करने पर कोई फर्क नहीं पड़ना है, केवल इसको यहां से क्या कर दो, माइनस कर दो, कर दे। अरे भाई एक से गुणा करने पर कोई फर्क पड़ेगा क्या, तो यहां कितना का एक सौ बत्तीस। आप चाहो तो इसको ग्यारह से डिवाइड करके देख लो, और अभी भी अगर आपके अंतरात्मा गवाह नहीं देती है तो आप फिर से इसको लिख दो यहां पर दो, कितना आ गया क्या ये ग्यारह से डिवाइड हो रहा है? तो ये भी हो जाएगा। अभी बात थोड़ी समझ में आई। चलो टेंशन ना लो, दो तीन सवाल देख लोगे ना तो चीजें क्लियर हो जाएगी। ये हमने किसके बारे में देखा? ग्यारह के बारे में। उल्लू का पट्टा, ये ग्यारह वाला केस था, ये सात वाला केस था। नोट्स में आपको पीडीएफ सेंड कर दूंगा, टेंशन ना लो। बस जब class खत्म हो तो बोलना कि करो, नहीं तो रह जाएगी फिर वो जिम्मेदारी आपकी ही है, मैं भूल गया तो फिर कहानी खत्म है। चलो भाई अब हम एक और नंबर देखते हैं। कौन सा नंबर देखें आप खुद बोलो, किससे डिवाइड करने की कंडीशन सीखना है आपको, अब ये बताओ। कोई सा भी नंबर ले लो, तेरह से डिवाइड होता है या नहीं होता है? तो पहले तेरह का मल्टीपल लें अपन, तेरह का मल्टीपल लेंगे तो क्या आएगा बताओ जरा। कोई भी तेरह का मल्टीपल अपन ले लेते हैं। चलो भाई एक तेरह का हमने कोई सा भी मल्टीपल ले लिया, लिख लिया तेरह गुणा में क्या लिख दें, चार पांच आठ नौ, कितना आ रहा है, उनसाठ छह सौ सत्तावन। ठीक है, तो मैं कह रहा हूं क्या उनसाठ छह सौ सत्तावन, उनसाठ छह सौ सत्तावन तेरह से डिवाइड होता है, आपसे पूछा है क्या ये तेरह से पूरा पूरा इसको डिवाइड करेगा या नहीं करेगा। तो तेरह को हमने कैसे ऑपरेट किया है जरा देखो यहां पर, तेरह का पहाड़ा बोलो जो कहीं राउंड फिगर के आसपास पहुंच जाए, तेरह तिया उनचालीस, हाँ या ना। उनचालीस को हम कैसे लिख सकते हैं, चालीस माइनस एक। क्या मैं एक बार यहां उनचालीस भी लिख दूं, ऐसे समझ जाओगे? नहीं तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि तेरह, तेरह तिया उनचालीस, उनचालीस को हम लिख सकते हैं साहब चालीस माइनस एक, तो ये स्टेप यहां आ जाएगी। तो मैं ऐसे लिखूं क्या? नहीं। तो तेरह का हमने पहाड़ा बोला और तेरह के पहाड़े को कहां ले गए हम, राउंड फिगर ले गए। तो राउंड फिगर तेरह दो छब्बीस क्या किसी राउंड फिगर के पास है? नहीं है। तेरह तिया उनचालीस, चालीस के पास है। तो उनचालीस को हम कैसे लिख सकते हैं, चालीस माइनस एक मतलब उनचालीस हो गया। अब इस चालीस को हमने क्या लिख दिया, चालीस को हमने ब्रेक करके लिख दिया कितना, ये इस टाइप से। बात समझ में आ रही है? तो यहां से पता चलता है कि तेरह के केस में हमें आखिरी नंबर किससे गुणा करना है, चार से गुणा करना है। किससे गुणा करना है, चार से। अब मेरी बात और समझना, जब हमारे पास यहां प्लस था और यहां प्लस था तो हम घटा रहे थे, हाँ या ना? जब ये प्लस था तो हम घटा रहे थे नंबरों को, अभी यहां क्या आ गया तो अब हम जोड़ेंगे। बात समझ में आ रही है? एक बार घर जाके थोड़ा सा एनालिसिस और कर लेना खुद से, चीजें याद हो जाएगी तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। अगर यहां प्लस है तो हम आखिरी के नंबर का गुणा करके क्या करेंगे, माइनस करेंगे। अगर यहां प्लस है तो हम आखिरी के नंबर का गुणा करके क्या करेंगे, बचे हुए में से माइनस करेंगे। पर अगर यहां पर माइनस है तो आखिरी के नंबर का चार गुना करके क्या करेंगे, प्लस करेंगे। तो आखिरी के नंबर का चार गुना करो, सात चौक अट्ठाईस, और चूंकि वहां पर क्या है, प्लस है, तो हम यहां से, वहां माइनस है तो यहां क्या करेंगे, प्लस। कितना प्लस करेंगे, अट्ठाईस। आखिरी के नंबर का किससे गुणा किया हमने, चार से। चार से क्यों किया, कुछ कहानी समझ में आई कि नहीं है अभी? चार से गुणा क्यों किया समझ में आ चुका है, कहानी खत्म हो चुकी है। सर पंद्रह में से आठ जाए कितना बचेगा, सात। जोड़ना है क्या, ये लो खुश।
आठ और कितना हो गया? तेरह हो गया। कैरी कितना आ गया? एक। कितना हो गया? नौ नौ, पांच। छोटा नंबर हो गया थोड़ा सा। फिर वही कहानी, इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? चार से। चार से कितना हो गया? बारह। बारह हो गया। फिर जोड़ेंगे, क्योंकि वहां प्लस है तो सॉरी वहां माइनस है तो यहां प्लस आएगा। ये कितना हो गया? ग्यारह। ये कितना हो गया? ग्यारह। और ये कितना हो गया? छह। कितना आ गया? छह सौ ग्यारह। फिर इसको क्या करेंगे? चार से गुणा। तो चार से गुणा करेंगे कितना हो जाएगा? पैंसठ। पैंसठ तेरह से जाता है, देखो जरा। तो इसका मतलब ये भी तेरह से डिवाइड होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, और आ गई बात समझ में। तो अब आपके हाथ में है कि आपको कौन सा रूल बनाना है, आप खुद बना सकते हो। आप खुद सोचो कि कोई सा भी रूल बनाना हो, कैसे बनाएंगे देखो जरा। तेरह वाला हो गया, किसका रूल बनाना है? उन्नीस का बना के देखें। कोई नंबर उन्नीस से डिवाइड हो रहा है या कैसे पता करोगे? तो उन्नीस को हम क्या लिख सकते हैं सर? उन्नीस का पहाड़ा बोलो, राउंड फिगर के आसपास ले चलो इसको पहले तो। वो वही है, बीस के पास ही है, कहीं मत ले जाओ उसको। उन्नीस से कम उन्नीस मत करो वहां पर। इसको मैं लिख सकता हूं बीस माइनस एक। कहने का मतलब ये कि बीस को लिख सकते हैं दो गुणा दस माइनस एक। यहां माइनस है तो हम क्या करेंगे? प्लस करेंगे। कितना करके? डबल करके। आप डबल करके क्या करोगे? प्लस करोगे। अभी एक बार हाथ उठाना, कितने बच्चों को चीजें क्लियर हो गई कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहां पर। अभी भी अगर डाउट हो तो फिर कहानी उलझी हुई है। क्लियर है? चलो, तो अगर कोई नंबर 19 से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है, कैसे पता करोगे? तो एक नंबर कोई सा भी ले लो जो आपकी इच्छा करे, ठीक है। इतनी देर में तो बेटा बुद्धिजीवी बच्चे होते तो फटाफट वहां नंबर निकाल के बैठते, सर लिखो, मोबाइल है मेरे पास, कर लिया है, टकर टकर देखते रहते हो बस इधर इधर देखो भाई, किसका अपन क्या देख रहे हैं? उन्नीस का। उन्नीस का मल्टीप्लाई किसमें करना है? कुछ भी लिख लो, सात आठ नौ पांच छह। कितना आ रहा है? पंद्रह डबल जीरो एक छह चार। अगर मैं कहूं पंद्रह डबल जीरो एक छह चार क्या उन्नीस से डिवाइड हो रहा है? हाँ, मन से ही बोल दो, क्योंकि अब भी तो मल्टीप्लाई किया है सर ने। चलो, क्या लिखा था? पंद्रह डबल जीरो एक छह और चार। मैं कह रहा हूं क्या ये नंबर उन्नीस से डिवाइड होता है, पता करो, ठीक है। तो उन्नीस से भाग, क्योंकि उन्नीस का पहाड़ा तो हमने कभी सीखा नहीं जीवन में, तो उन्नीस का पहाड़ा बोल सकते थे हम। चलो उन्नीस का बोल भी लोगे, मान लो कभी उनतीस आ गया तो, उनचालीस आ गया तो, उनपचास आ गया, उनसाठ आ गया तो, उस केस में आपको ये बनाना पड़ेगा। आ रही बात कि उनसाठ का पहाड़ा नहीं आया, चलो उन्नीस का किसी ने कर भी लिया होगा याद, हो सकता है चालीस तक पहाड़े आपने याद कर लियो तो उनचालीस का भी आपको याद हो, पर उनपचास, उनसाठ, उनसत्तर, उनासी का कहां से याद करोगे? उनासी का पहाड़ा बोलोगे तो लाले उड़ जाएंगे यहाँ पर। कुछ बात समझ में आ रही है? तो अब आप क्या करोगे, उन्नीस को हम कैसे ब्रेक करेंगे सर? उन्नीस किसके आसपास आता है? बीस के। तो मैं इसको लिख सकता हूं बीस माइनस एक, और बीस का मतलब साहब क्या होता है? दो गुणा दस, बीस, पर चूंकि उन्नीस है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इस बीस को हम लिख दो गुणा दस माइनस एक। इतनी बात समझ में आ रही है? तो अब हमें क्या करना है, आखिरी के नंबर को गुणा तो करना है सर, आखिरी नंबर को गुणा तो करना है, पर किससे करना है? दो से गुणा करना है। इस वाले केस में किससे गुणा करना था? चार से। अच्छा दो से गुणा करना है, यहाँ माइनस है तो दो से गुणा करके वहाँ प्लस करना है। तो इसका दो से गुणा करेंगे तो आठ और वहाँ माइनस है तो यहाँ क्या आएगा? प्लस। हाँ या ना? तो आठ और छह कितना हो गया? चौदह, दो, हाँ या ना? डबल ज़ीरो, एक पाँच। फिर वही कहानी, इसका क्या किया था हमने? डबल। तो यहाँ पर इसका डबल करें, चार दुआ आठ, क्या करें? प्लस। तो ये कितना हो जाएगा? आठ और दो, दस, ज़ीरो, पाँच, एक। फिर इसका डबल करेंगे तो यहाँ ज़ीरो ही आएगा, प्लस करेंगे तो पंद्रह सौ एक ही आएगा। लिख दो डायरेक्ट पंद्रह सौ एक। फिर इसका डबल करेंगे तो दो आएगा, प्लस करेंगे तो एक सौ बावन हो जाएगा। लिख दो यहाँ पर एक सौ बावन। इसका डबल करेंगे तो चार आएगा, चार को क्या करेंगे? प्लस, तो कितना आएगा? लो, कहानी खत्म हो गई। उन्नीस उन्नीस से कटता है, अगर उन्नीस में उन्नीस का भाग जाता है तो इसमें भी जाएगा, इसमें भी जाएगा, सब में जाएगा। कोई डाउट? अभी क्लियर है सबको अच्छे से? चलो, तो मेरा कहानी खत्म हो गई पढ़ाने की। अब आप खुद सब चीजें देख सकते हो यहाँ से वहां तक। कोई सी भी अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछ लिया जो मैंने नहीं भी पढ़ाया हो, हो सकता है मैंने वो आपको divisibility rule नहीं बताया, तो आप वो बना सकते हो या नहीं बना सकते हो, हाँ या ना? चलो, तो अब बात करते हैं सवालों की। अगर किसी बुद्धिजीवी के पास इसके सवाल हों, आपने कहीं देखे हों, पेपर में आया हो, तो वो आप सवाल मुझे बता सकते हो, अपन डिस्कस कर लेंगे उसको ऑप्शन के साथ। चारों ऑप्शन भी होना चाहिए अब उसमें। है किसी के पास कोई लाल? हाँ मैम, लाली, चलो <laughs> मैम बताओ, निम्न में से इक्यानवे से कौन विभाज्य है, है ना? चार ऑप्शन है सर, पूछा है कि कौन सा इक्यानवे से पूरा पूरा विभाजित होता है। ऑप्शन बताएं ma'am. Nine five three two one four four double five, अरे बस ये हो गया। दूसरा ऑप्शन है four double five seven two eight, hmm, six four three two four seven four, हाँ ये बस यहां से ऐसा ही है क्या? क्लियर है? आगे बताओ। D seven four three one four seven, बरोबर है साहब? तो आपसे पूछा है, प्रश्न क्या है कि इनमें से कौन सा उन, किससे इक्यानवे से पूरा विभाजित होता है। अब कहानी आ गई इक्यानवे की, तो आप खुद सोचो क्या मैं इक्यानवे को क्या लिख सकता हूं भाई? इक्यानवे को अपन लिख सकते हैं क्या? नब्बे प्लस एक, वेरी गुड, एक्सीलेंट, बधाई हो। अब नब्बे को मैं क्या लिख सकता हूं? नौ गुणा दस प्लस एक। सर यहां प्लस है तो हमें माइनस करना है। अच्छा यहां नौ है साहब, तो नौ गुना करना है। कुछ पल्ले पड़ी कहानी। तो नौ गुना करोगे तो एक एक ऑप्शन को उठाओगे, क्योंकि थोड़ा सा टाइम तो देना पड़ेगा साहब। पहले ऑप्शन को अगर अपन लेते हैं ए को, ठीक है, तो इसका नौ गुना करोगे तो नौ चौक छत्तीस, किसमें से, इसमें से छत्तीस घटाओगे, किसमें से पंचानवे, तीन सौ इक्कीस में से क्या घटाओगे, छत्तीस, घटाएँ कि जोड़ें, घटाएँ। सर ग्यारह में से छह के कितना बचेगा, पांच। मैं ये कह रहा हूं कि इक्यानवे का भाग देना बहुत कठिन है, ये भी थोड़ा सा टफ तो है, टफ मतलब लेंदी तो है, हमारे तो थोड़ी सी करनी पड़ेगी, पर वो कठिन है और ये सरल है। जोड़ना घटाना हमारे लिए कोई बड़ी बात है नहीं, बचपन से वही तो सीखा है, डिवाइड नहीं सीखा। चलो तो घटाएं इसको, कितना आया सर, ग्यारह में से तीन जाए कितना बचेगा यहाँ, आठ। गलत मत घटाना, यहां कितना लिखूं, दो पांच नौ, फिर वही कहानी, आखिरी के नंबर का कितना करना है हमें, नौ गुना, तो कितना हो जाएगा सर, फोर्टी फाइव। अरे होगा ना, प्लस करें कि माइनस करें, वहां प्लस है तो यहां माइनस, आठ में से पांच गया तीन, बारह में चार गए तो आठ, चार नौ, बोलो हाँ या ना। फिर आप क्या करोगे इसका, फिर से क्या करोगे, नौ तिया सत्ताईस, बोलो हाँ या ना, माइनस करेंगे प्लस करें, वहां प्लस है तो यहां माइनस, आठ में सात गया एक, दो नौ, फिर से क्या करें इसका नौ गुना करें, नौ माइनस कितना बचा, अरे बोलो, मतलब मतलब कि भाग नहीं जा रहा है, यही ना, भाग नहीं जा रहा है, क्योंकि बानवे से यहां भी दूंगा इक्यानवे से इक्यानवे कम इक्यानवे बचेगा एक तो नहीं जा रहा है, तो इसका मतलब आप यहां से छोड़ सकते हो इसको। जहां आपको अंदाजा लग गया कि सर इसमें भाग नहीं जा रहा है या इसमें भाग नहीं जा रहा है, तो उसको आगे करने की जरूरत नहीं है। तो ऑप्शन ए तो हमारा हो गया गलत। आप ये सोच रहे हो कि सर ऐसा करना पड़ेगा, अरे करना ही पड़ेगा, ऑप्शन ही नहीं है दूसरा, दूसरा तो ऑप्शन है ही नहीं। दूसरे ऑप्शन पे अगर आप जाओगे ना, जो आप स्कूल में सीखे थे कि मैं भाग दे दे के देखूंगा इक्यानवे का, तो इतनी जल्दी नहीं हो पाता इसमें। देखो देखो इक्यानवे का भाग, इक्यानवे कम कितना बचा, अब कितना हो गया, भाग नहीं जा रहा तो जीरो, चार सौ बत्तीस, फिर इक्यानवे चौक, कहानी खत्म। और कभी थोड़ा सा गलत बोल दिया, यहां गलती होने के चांसेस कम है क्योंकि केवल घटा रहे हैं, नौ गुना करके क्या कर रहे हैं, केवल घटा रहे हैं, पर यहां गलती होने के चांसेस ज्यादा है। चलो ऑप्शन बी को चेक करो, ऑप्शन बी चेक करो भाई, ऑप्शन बी को अगर हम चेक करें तो क्या आएगा, आ रहा है क्या, आप खुद चेक करके बताओ, आ गया है ना। तो ये खुशी की बात होगी कि हमें आखिरी के दो चेक नहीं करना पड़ा। अब मेरी बात सुनना, ध्यान सुनना भैया, अगर आपने इसको चेक किया तो उन्नीस से डिवाइड, सॉरी इक्यानवे से डिवाइड नहीं हुआ, तो ये तो गलत हो गया। इसको चेक किया वो भी इक्यानवे से डिवाइड मान लो नहीं हुआ, इसको चेक किया मान लो वो भी डिवाइड नहीं हुआ, तो इसको चेक मत करना, बचा ही नहीं है कुछ, तो वही उत्तर होगा। टाइम क्यों खराब करोगे वहां, मतलब कुल मिला के करना तीन ही चेक है आपको। नहीं बात समझ में आ रही है, क्लियर है यहां तक? तो तीन चेक करना पड़ेगा, एक तो हम कर चुके हैं, दूसरा क्या और वही आंसर आएगा तो, तो बात ही खत्म हो गई, पर दूसरा करने पर नहीं आता, तो फिर हमारे पास एक ऑप्शन और था, तीसरा चेक करना। तीसरा चेक कर लिया तो चौथा चेक, क्योंकि वही आंसर होगा फिर, ठीक है। दूसरे को चेक कर ले, बी ऑप्शन को अगर हम चेक करेंगे तो बी ऑप्शन में क्या लिखा सर, पैंतालीस सत्तावन, और मैं केवल दो लिखूँगा यहाँ पर, क्यों? क्योंकि आठ का क्या करेंगे हम? नौ गुना, तो आठ नाम कितना हो गया सर? बहत्तर। ये तो इजी हो गया साहब, जीरो जीरो चार सौ पचपन, हाँ या ना? फिर इसका नौ गुना करोगे तो जीरो ही आएगा, तो कितना हो जाएगा? हाँ तो एक ही तो लिखा है मैंने, कौन? ये ये डिवाइड हो रहा है ना, तो ये ये आपका लॉजिक है कि अगर आप इसको कर पा रहे हो तो बात ही खत्म हो गई। और अगर यहाँ भी आपका दिमाग काम नहीं कर रहा है, पाँच बार में डिवाइड हो रहा है, तो एक बार और करोगे तो फिर पता चल जाएगा। मतलब आप जितना नीचे उसको ले जाओ उतना आखिरी में इक्यानवे आ जाएगा। अगर आप नहीं डिवाइड कर पा रहे हो तो आखिरी में क्या आ जाएगा? इक्यानवे ही आ जाएगा। चलो कहां पर दो जीरो आएंगे, एक जीरो आएगा भाई, कौन बता रहा है एक जीरो आएगा? क्यों रे भाई? बस दो बार घटेगा तो दो जीरो क्यों नहीं आएंगे? फिर एक को भी हटा दे, जीरो का जब कोई मतलब ही नहीं है तो। अरे तो क्यों हटाए? तो डायरेक्ट क्या होता है, कोई रीजन भी तो होना चाहिए उसके पीछे, है ना? आठ दुआ सो, आठ नाम बहत्तर कर लिया, अब ये इसका करोगे जीरो, एक बार कर लेते साहब, मालूम है ये कट रहा है पर फिर भी कर लो, है ना? ये कितना आ गया साहब? जीरो लिख दो यहां पर, फिर इसका नौ गुना करोगे तो जीरो, कितना है? चार सौ पचपन ही आएगा। कहने का मतलब ये है, मेरी बड़ी बात ध्यान से बात को सुनना, मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जब भी यहाँ जीरो आ जाए ना तो आप तो क्या करना, उनको हटा ही देना इस भाई साहब के हिसाब से, क्योंकि उनका डबल गुना करोगे भी तो वो तो माइनस होते जीरो जीरो माइनस होकर जीरो हट जाएगा। अब आप केवल क्या करना, इसका नौ गुना तो नपा पैंतालीस, पैंतालीस मतलब जीरो। क्या ये इक्यानवे से कटता है? कटता है। जीरो तो हर नंबर से डिवाइड होगा, कितनी बार? जीरो बार। जीरो बटे कुछ भी हो तो आंसर आता है क्या? जीरो बटे सन्नाटा। यहां तक क्लियर है आपको? मतलब कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट ऑप्शन है इसमें, यही है मैम। अभी आपको कोई डाउट है क्या? ये आपका हो गया विभाज्यता के नियम। आपके पास ले दे के एग्जाम में केवल यही सवाल आते हैं जो मैंने लिखा हुआ है यहाँ पर, अलग कुछ नहीं आएगा, यही सवाल आएंगे। और जो अलग आ रहा है उसको अपन डिस्कस कर रहे हैं। एक स्टार वाला भी आता है, पर वो आपकी जो वनडे एग्जाम है उनमें नहीं आता है, SSC में पूछा जाता है कि चलो कर लेते हैं, एक दो सवाल वो भी कर लेते हैं। इसको हटाएं क्या? ये हो गया यहां तक। विभाज्यता के नियम में कोई दिक्कत? दो से कब भाग जाएगा? अच्छा दो आठ ये बहुत कम पूछा जाता है, जो पूछा जाएगा कहानी वो कहाँ आएगी? उन्नीस, उनतीस, इकतीस। इकतीस से कोई नंबर कैसे डिवाइड होगा कैसे पता करोगे साहब? अगर इकतीस की विभाज्यता का नियम निकालना है तो इकतीस का मतलब हो गया सर तीस प्लस एक, और तीस को हम लिख सकते हैं तीन गुणा दस प्लस एक। कहने का मतलब कोई सा भी बड़ा सा नंबर है तो आखिरी नंबर को क्या करना है हमें, और यहां प्लस है तो यहां माइनस, बस यही कहानी आपको दोहराना है। अभी भी किसी को डाउट है? एक बार फिर से बताओ किनको समझ में आ गया कहानी, क्या कह रहा हूं मैं?
कुछ बच्चे डरते हैं कि क्या बोलूं, इनका कहना है पंद्रह बारह अट्ठारह से डिवाइड कैसे होगा। मेरी बात को सुनना, एक सौ पैंतीस पंद्रह से डिवाइड होता है, ठीक है, तो पंद्रह से डिवाइड अगर होता है ये हमें मालूम है, पर हम क्या करेंगे यहां पर इसको ऐसे लिखेंगे एक सौ पैंतीस तीन से भी डिवाइड होना चाहिए और पांच से भी, यही होता है पंद्रह साहब। तो पांच से तो डिवाइड हो ही रहा है, क्योंकि आखिरी में क्या होना चाहिए, पांच का रूल हमने पढ़ा हुआ है। पांच से कोई नंबर कब डिवाइड होगा, जब आखिरी का नंबर पांच से डिवाइड हो रहा हो, या आखिरी का नंबर क्या होना चाहिए, जीरो या पांच। तो आखिरी का नंबर पांच है मतलब पांच से तो कटेगा, तीन से कब कटेगा, जब इसके डिजिट सम क्या हो, तीन से डिवाइड हो, तो पांच छह और तीन नौ, नौ तीन से डिवाइड होता है, तो ये तीन से भी कट रहा है पांच से भी कट रहा है, मतलब देखा जाए तो ओवरऑल पंद्रह से वो कट रहा है, ठीक है। जैसे मान लो बारह से डिवाइड कब होगा, तो आपको बारह से क्या नहीं करना, आपको करना है तीन गुणा चार से, तो आखिरी के दो नंबर किससे डिवाइड होना चाहिए, चार से, और उनका डिजिट सम किससे डिवाइड होना चाहिए, इसका मतलब किससे डिवाइड होगा। आ रही बात समझ में? तो ये रूल हो गए आपके। मैं एक बार फाइनली सारे रूल फिर से लिख देता हूं, ठीक है। सबसे पहले हमने पढ़ा था किसका, दो का, चार का और आठ का। तो दो का मतलब होता है दो की पावर एक, चार का मतलब होता है दो की पावर दो, आठ का मतलब होता है दो की पावर तीन। इस ऐसा क्या, दो की पावर तीन। तो हमने इसमें यह देखा था कि कोई नंबर दो से या चार से आठ से कब डिवाइड होगा, दो से तब डिवाइड होगा जब उसका आखिरी का नंबर क्या हो, दो से डिवाइड हो, एक नहीं हो, आखिरी का एक डिजिट दो से डिवाइड, ये एक डिजिट बोल रहा है। चार से कोई नंबर कब डिवाइड होगा, जब उसके आखिरी के दो डिजिट किससे डिवाइड हो, चार से। आठ से कोई नंबर कब डिवाइड, जब उसके आखिरी के तीन डिजिट किससे डिवाइड हो, आठ से, तो वो आठ से डिवाइड। ऐसे सोलह की कहानी है, कोई नंबर सोलह से कब डिवाइड होगा, सोलह को हम क्या लिख सकते हैं साहब, दो की पावर चार, मतलब किसी नंबर के आखिरी के चार डिजिट, आखिरी के चार डिजिट अगर सोलह से डिवाइड हो रहा है तो इसका मतलब वो नंबर कुछ भी हो सोलह से डिवाइड होना ही पड़ेगा, हाँ या ना। तो ये था किसका, दो चार आठ सोलह की कहानी। अब यार देखो लिखने का तरीका मैं हो सकता है बदल दूं, अभी ऐसे लिख दिया, उसमें ऐसे लिख दिया, कोई और टीचर कुछ और लिख देगा, है तो सब वही, दो दो दुनिया में चार ही हो रहे हैं, छह कहीं हो रहा है क्या, बस वो बता अलग तरीके से रहा है, ठीक है यहां तक। अरे किसी को डाउट है क्या? चार की पावर दो लिखोगे तो बात वही आ गई, आखिरी के दो नंबर चार से डिवाइड होने चाहिए, होना चाहिए। चल एक बार चेक करके देख लो। ये तो देखो ये क्या बात होगी मालूम है, तुम लोग इतना सीख गए हो कि आप रिसर्च करने के चक्कर में आ गए हो। तो अब जब रिसर्च करने के चक्कर में आ गए तो रिसर्च कर लो ना, दिक्कत क्या है, एक बार करके देख लो क्या ऐसा होता भी है कि नहीं होता है। बात समझ रहे हो? ठीक है, मुझे भी नहीं पता है, तुम लोग जो बोल रहे हो वो मुझे भी नहीं पता, बस आप ये मानो कभी ऐसा करे तो, तो ऐसा करे तो करके देख लो, टाइम लगेगा उसमें। हाँ ऐसा करे तो, और आपको करते नहीं आ रहा तो मैं बताऊंगा।
अरे मैं क्या बोल रहा समझ में आ रहा है? दीपक भाई सो क्यों रहा है तू? सो क्यों रहा है? सोते सोते लिख रहा था। मन में हंसने वाले लोग। चलो इधर देखो भाई, पाँच वाले में क्या देखा था? कोई नंबर पाँच से कब डिवाइड होगा? जब उस आखिरी का डिजिट पाँच की पावर एक, आखिरी का नंबर या तो पाँच हो या तो ज़ीरो हो या वो पाँच से डिवाइड हो। ज़ीरो पाँच से डिवाइड होता है? होता है। पाँच पाँच से डिवाइड होता है, बरोबर है। तो पच्चीस से कब डिवाइड होगा? पाँच की पावर दो। आखिरी कितने नंबर देखोगे? दो। एक सौ पच्चीस में आखिरी कितने नंबर देखोगे? तीन। कहानी पल्ले पड़ गई। चलो ये पाँच का रूल हो गया, पाँच पच्चीस एक सौ पच्चीस। फिर तीसरा क्या था साहब? तीन वाला और नौ वाला, दोनों एक ही थे। कोई नंबर तीन से कब डिवाइड होगा? तो हमने देखा था डिजिट सम, यहाँ पर क्या होना चाहिए? डीएस, डी लिख दूँ, डीएस, डिजिट सम किससे डिवाइड होना चाहिए? तीन से डिवाइड हो। अगर किसी बड़ी संख्या के अंकों का जो योग है वो तीन से डिवाइड हो जाए तो वो नंबर तीन से डिवाइड होगा ही होगा, हाँ या ना? ऐसे ही कोई नंबर नौ से कब डिवाइड होगा? जब उसका डिजिट सम, अंकों का योग किससे डिवाइड हो? नौ से, तो वो संख्या नौ से डिवाइड हो जाएगी, हाँ या ना? चलो फिर आती है बात किसकी? सात वाले की। कोई नंबर सात से कब डिवाइड होगा? जब उसका मन होगा। ऐसा कोई नंबर सात से कब डिवाइड होगा? जब उसका मन होगा तो डिवाइड हो जाएगा। तो सात को पहले लिखने का तरीका देखो, अगर कोई नंबर सात से डिवाइड हो रहा है तो हम उसको क्या लिखेंगे? सात या इक्कीस। पहले सात का पहाड़ा बोलो, सात को पहले कहां ले जाना है? राउंड फिगर के आसपास ले जाना। राउंड फिगर मतलब जो जीरो बन रहा हो, तो सात दो चौदह क्या राउंड फिगर के पास है? नहीं। सात या इक्कीस बीस के पास आ गया, तो सात या इक्कीस, और इक्कीस को हम लिख सकते हैं बीस धन एक, बोलो हाँ या ना? और बीस को हम लिख सकते हैं सर दो गुणा दस प्लस एक, बोलो हाँ या ना? तो इसका मतलब सात से अगर आपको चेक करना है डिवाइड हो रहा नहीं, तो आखिरी के नंबर को, अंतिम नंबर को किससे मल्टीप्लाई करना है? दो से, है ना? अंतिम, अंतिम अंक को, ये तुम्हें लिखना चाहिए था, अंतिम अंक को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? मल्टीप्लाई करेंगे। क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। किससे? वो जिससे एरो लगा है उससे। और चूंकि यहां माइनस है तो उसको क्या करेंगे अपन? अच्छा प्लस है, यहां प्लस है तो हम क्या करेंगे उसको बाकी बचे नंबर में से माइनस करेंगे, बाकी संख्या में से, बाकी संख्या में से माइनस करेंगे। लिख दो इसे। अब जिनको नहीं समझ में आता एक बार फिर से देख लो। देखो क्या करना है, जैसे मान लो मैंने एक नंबर ले लिया, कितना? तीन सौ तिरतालीस। मैं चेक कर रहा हूं क्या ये सात से डिवाइड हो रहा है या नहीं हो रहा है। पूछा क्या है, क्या यह सात से विभाज्य है? देखो हैंडराइटिंग देख रहे हो भैया अपनी, ठीक है।
चलो, क्या ये सात से विभाज्य है? तो आपको ये चेक करना है कि यह सात से डिवाइड हो रहा है तो आपको क्या करना है, पहले सात का ऑपरेशन करना है। सात का ऑपरेशन करें तो सात का ऑपरेशन के सात इक्कीस इक्कीस को हम लिखेंगे बीस धन एक, और बीस धन एक को साहब लिखेंगे दो गुणा दस धन एक। कुछ पल्ले पड़ी कहानी। अब आप देखोगे कि इसका ये जो नंबर है दो है तो क्या लिखा है, इस नंबर का अंतिम अंक को किससे मल्टीप्लाई करना है, अंतिम अंक को मल्टीप्लाई, का मल्टीप्लाई ना, हाँ ठीक है, अंतिम अंक क्या है इसका तीन, इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे दो से, तो कितना आ जाएगा छह, छह आ गया, छह को माइनस किसमें से करना है, बाकी संख्या बची कितनी है चौंतीस, इसमें से इसका जो डबल है उसको क्या कर देंगे माइनस, तो कितना बचेगा साहब अट्ठाईस। क्या अट्ठाईस सात से डिवाइड होता है? तो इसका मतलब ये भी डिवाइड हो जाएगा, ये समझाने के लिए बोला, नहीं तो बच्चा बोले सर इसको ही डिवाइड कर लूँगा मैं, पर ये नंबर तीन नहीं होगा, बड़ा होगा, उस केस में कहानी उलझेगी, हाँ या ना। चलो सात से आ भी गया, सात का पहाड़ा तुमको आता है तो तुम ऐसे भी कर लोगे सात एकम सात पहाड़ा बोल के, पर अगर इक्यानवे आ गया तो अब बात समझ में आई, उस केस में आपको ये रूल फॉलो करना पड़ेगा। तो ये सात वाला आप नहीं भी अप्लाई करोगे तो भी कर लोगे, पर कोई बड़ा नंबर होगा उस केस में आपको ये रूल फॉलो करना पड़ेगा। समझाने के लिए हमने इसको सात को भी ले लिया है। अब मान लो अगर ऐसे ही कोई ग्यारह वाली कहानी हो तो क्या करोगे फिर? क्या देखो रूल आप खुद बना लोगे, मुझे उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके हो, तो रूल बनाने की कोई मतलब मैं आपको हर एक रूल बताऊँ वो जरूरी नहीं है, आप खुद घर जाके जो भी नंबर आपके सामने आएगा आप बना लोगे। एक बार ट्राई करके देखो, कोई नंबर बोलो जिसका नहीं बन रहा हो तुमसे। हम्म? कोई नंबर ऐसा है जिसका रूल नहीं बन रहा हो तुमसे? राउंड फिगर मिले जाना बस उसको, बाकी तो कोई कहानी है ही नहीं। किसका रूल लिखूं? एक और रूल लिख दूँगा, बाकी सारे बन जाएँगे वैसे सेम टू सेम। पंद्रह का, तिरपन का, फिफ्टी थ्री, फिफ्टी थ्री से डिवाइड हो रहा नहीं है तो फिफ्टी थ्री का तीन गुना करो, फिफ्टी थ्री का तीन गुना कितना आ रहा है? एक सौ उनसाठ आ रहा है, एक सौ उनसाठ आ रहा है तीन गुना, लिख दो यहाँ पर। एक सौ उनसाठ को हम क्या लिख सकते हैं सर? एक सौ साठ माइनस एक, यहाँ सोलह से गुणा करना पड़ेगा, पर देखो थोड़ी सी ये कहानी होगी, पर सोलह का गुणा एक ही नंबर को तो करना आखिरी के नंबर को, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ साठ को हम क्या लिख सकते हैं साहब? सोलह गुणा दस माइनस एक, मतलब आखिरी के नंबर को किससे गुणा करना है? सोलह से। यहाँ माइनस तो हमें क्या करना है? प्लस करना है। कोई सा नंबर ले लिया मान लो हमने एक एग्जांपल के लिए, ले ले क्या? अरे ले, कैलकुलेटर साहब आ जाओ। तिरपन से गुणा होना चाहिए, एक दो तीन। एक नंबर है पैंसठ उन्नीस, क्या है? पैंसठ और उन्नीस। और मुझे पता करना है क्या तिरपन से डिवाइड है या नहीं है, क्या तिरपन से विभाज्य है। तो आप क्या करोगे, तिरपन का पहले ऑपरेशन किया हमने, कर लिया था थोड़ी देर पहले भी, एक बार और कर लेते हैं। तिरपन को हम लिखेंगे सर कितना, तिरपन तिया बोलो कितना, 159। 159 को हम लिखेंगे कितना, एक सौ साठ माइनस एक, और एक सौ साठ को लिखेंगे हम सोलह गुणा दस माइनस एक। तो हम किससे गुणा करेंगे आखिरी नंबर को, सोलह से। आखिरी नंबर को सोलह से गुणा करोगे तो सोलह में एक सौ चौवालीस माइनस कर दूं, वहां क्या है माइनस है, तो यहां क्या होगा प्लस होगा। कितना हो गया सर, पांच नौ सात। क्या इसमें तिरपन का भाग जा रहा है? तो अभी भी हमें पल्ले नहीं पड़ रहा, जा तो रहा है पर हमें पल्ले नहीं पड़ रहा है। तो हम फिर से क्या करेंगे, आखिरी नंबर को क्या करेंगे, सोलह से गुणा, तो सोलह पंजे अस्सी, प्लस करेंगे, कितना हो गया एक सौ उनसाठ। अरे उनसाठ आ रहा है क्या, कुछ तो मिस्टेक हुआ यार इसमें, चेक करो एक बार फिर से, कितना आया, उनसाठ ही आ रहा है क्या, तिरपन नहीं आ रहा है। हाँ तो तिरपन से जा रहा है ना तीन बार में, और अभी भी पल्ले नहीं पड़ रहा है, तो फिर से कर लो। नौ का नपा कितना हो गया पैंतालीस, पैंतालीस और पंद्रह कितना होता है, अरे कुछ गलत कर क्या मैंने, सोलह का करेंगे ना, चलो अब ज्यादा हो जाएगा पर इतना तो करना पड़ेगा, वो नंबर फिर से बड़ा हो जाएगा, छोटा नहीं होगा। तो एक सौ उनसाठ वैसे भी हम कर चुके थे यहाँ पर, तो अब दिक्कत नहीं है। एक सौ उनसाठ किससे डिवाइड होता है, तिरपन से। अगर ये तिरपन से डिवाइड है तो ये भी होगा और ये भी होगा, ऐसे ये नंबर और बड़ा भी हो सकता है, तो ये आपकी एक दो स्टेप बढ़ जाएगी। क्या नहीं डिवाइड हो रहा है? <laughs> बन जाएंगे रूल। बस कुल मिला के आपको क्या करना है, जो भी नंबर दिया है ना उसको कहीं भी करके राउंड फिगर ले जाना है, और राउंड फिगर करने के बाद ऐसे लिखना है। ये तरीका समझ में आ गया आपको? राव देखो समझ में आ गया? लेट आया था तू सही में। और बोलो साहब, और कोई दिक्कत? टाइम कितना हो गया, चल रहा है ना? किसी को डाउट? और कोई डाउट है बताओ जरा। ये अपना हो गया विभाज्यता के नियम। अब इसमें प्रश्न होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं, उसकी class अपन कर लेंगे। आपका काम ये होगा होमवर्क में कि घर से ढूंढो, और घर से ढूंढो, बुक में से मत ढूंढना, पुराने पेपर खंगालोगे तो अच्छा रहेगा। अगर मान लो आप चालीस बच्चे बैठे हो, चालीस बच्चे एक एक प्रश्न भी पुराने पेपर के लिए आओगे तो चालीस के चालीस हमें टारगेटिंग चीजें मिल जाएगी, है ना। जो एग्जाम हम प्रिपेयर हो रहे हैं उसकी। हाँ साहब कोई काम है क्या? तेरा मन हो तो आ जा।
बैठो। और कोई चाय पानी? हाँ भाई, क्या ठंड लग रही है? लग तो रही होगी, नहीं लग रही है? क्या बात कर रहा है? हाँ साहब, अपना टॉपिक क्या बचे नंबर सिस्टम में? आप देखो, नंबर सिस्टम आपका लगभग लगभग हो गया खत्म। एलसीएम से बचा है और और क्या बचा है? आबकारी विभाग का फॉर्म कितने कितने भरा है साहब? मीन, मीडियन, मॉड, माध्यिका पढ़ के जाना। मीन मतलब क्या होता है? सम ऑफ डेटा अपॉन में नंबर ऑफ डेटा। चलो इस class को खत्म करते हैं, अगली class अपन फिर स्टार्ट करते हैं अपनी, ठीक है? तो अभी ये वीडियो को तो अपन एंड कर देते हैं, तुम्हें यूट्यूब पर ये मिल जाएगा, मैं अभी डाल देता हूँ, ठीक है? पीडीएफ भी, पीडीएफ का क्या करेगा तू?